नमस्कार दोस्तों चत्तीजगर न्यूज अपडेट में तो इस समय की बड़ी खबर सामने आई हैं, भांजी को पीटने वाले मामा सहिद दो आरोपी गिरफतार, दंतेवाडा जिले में मामूली विवाद पर मामा और उसके परिवार के सदस्यों की ओर से गर्भवती भांज मामला किरंदुल थानाक शेत्र का है, दरसल किरंदुल शहर के में मार्केट में रहने वाले सरोज गुपता और उसकी बहन का घर आसपास में ही है, सरोज गुपता अपने घर के बाहर कुछ काम कर रहा था और उसकी आठ महीने की गर्भवती भांजी अपने घर के बाहर और मारपीट शुरू हो गई सरोज ने पहले अपनी गर्भवती भांजी का बाल पकड़कर जमीन पर पठका फिर घसीतने लगा बीच बचाव करने सरोज की बहन गर्भवती की मा आई तो उसे भी बुरी तरह मारा इतना ही नहीं फिर घर से डंडा लेकर आया और दोनों की प कोशिश नहीं की इस भीड के बीच से एक शक्स ने पूरे घटना का विडियो बना कर वाइरल कर दिया विडियो वाइरल होने के बाद पुलिस हरकत में आई और मामले में दो आरोपियों को गिरफतार किया है